आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो सवाल यहाँ पे कह रहा है write two differences between Homo erectus and Homo habilis यानी कि जो Homo erectus और Homo habilis थे, उन दोनों के बीच में दो डिफरेंस हमें बात करनी है। तो ये जो Homo erectus और जो Homo habilis है, आखिरकार ये है कौन, उसके बारे में बात कर लेते हैं। ये दोनों ही हमारे क्या है इवोल्यूशन ऑफ मैन के पार्ट हैं, यानी कि जो हमारे मैन का इवोल्यूशन हुआ है उसके दौरान जो जो हमारे मैन आए हैं, उनके जो स्ट्रक्चर आए हैं, उनको ही बोला जा रहा है। क्यों? क्योंकि जो होमो होता है ये हमारा एक जीनस होता है जो हमारे मैंस के लिए यूज होता है। जो हमारे मॉडर्न मैन होते हैं उन वो होते हैं होमो सेपियन सेपियन। तो होमो जो है वो हमारा जीनस होता है। हमें बात करनी है Homo erectus और Homo habilis के बीच में दो डिफरेंस की। थोड़ा सा आपको बताता हूँ Homo habilis कब आए थे। तो जो हमारे Homo habilis थे वो कुछ हमारे टू मिलियन ईयर अगो पहले आए थे। हाँ जी, दो हज़ार सॉरी दो मिलियन ईयर अगो पहले हमें देखने को मिलते थे। वहीं जो हमारे Homo erectus हैं, हाँ जी, इरेक्टस वाले जो थे हमारे, वो कुछ हमें देखने को मिल रहे थे one point six million year ago. हाँ जी, one point six million year ago हमें देखने को पहले। तो मुझे बात करनी है यहाँ पे, सबसे पहले तो आए थे वो हमारे habilis आए थे, Homo habilis, उसके बाद इरेक्टस आए थे। तो इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस होता है, पहला डिफरेंस ये होता है जो Homo habilis थे, they do not eat meat probably, यानी कि प्रोबेबल बात हो रही है, हमें पक्का नहीं पता है। They probably did not eat meat and they do probably eat meat. हाँ जी, ये मीट ईटर थे। तो ये तो मेरी बात हो गई एक डिफरेंस के बारे में इनकी ईटिंग हैबिट के। दूसरा डिफरेंस देख लेते हैं, बात कर लेता हूँ इनकी ब्रेन कैपेसिटी के बारे में कि इनकी ब्रेन कैपेसिटी किस प्रकार से थी। तो जो हमारे Homo habilis थे उनकी ब्रेन कैपेसिटी कुछ थी 650 से 800 सीसी तक, यानी कि क्रेनियल कैविटी के बारे में बात हो रही है ये, ये उनकी ब्रेन कैपेसिटी थी। और जो हमारे इरेक्टस थे, Homo erectus थे, उनकी जो ब्रेन कैपेसिटी थी वो कुछ 900 सीसी के आसपास थी। हाँ जी, यानी कि जो हमारे क्रेनियल कैविटी की जो वॉल्यूम थी उसकी बात हो रही है। तो ये तो मेरी बात हो गई किसकी दो डिफरेंसेस के बारे में, किस के बीच में, Homo erectus और Homo habilis के बीच में। बात करें तो हम बी पार्ट के बारे में, ये कह रहा है रीअरेंज करने हैं following early to late geological periods. ये हमें तीन पीरियड दे रखे हैं, Carboniferous, Silurian और Jurassic. इन तीनों को हमें अर्ली से लेट के ऑर्डर में अरेंज करना है। तो आइए देखें। तो सबसे पहले हमारा जो पीरियड था वो था हमारा Silurian पीरियड। हाँ जी, उसके बाद आ जाता है हमारा Carboniferous, और सबसे जो लेटेस्ट यानी कि जो लेट है वो है हमारा Jurassic. अब आप कहेंगे मैंने ऐसे कैसे बता दिया, तो ये मैंने बताया है इनके कितने साल पहले हमें देखने को मिलते थे। जो जो Silurian पीरियड था ये हमारा था कुछ 350 मिलियन ईयर अगो। हाँ जी, साढ़े तीन सौ साल मिलियन साल पहले ही हमें देखने को मिलता था। जो Carboniferous है वो कुछ देखने को मिलता था 300 मिलियन ईयर अगो पहले, और जो सबसे लेट है ये हमें देखने को मिलता था 150 मिलियन ईयर अगो पहले। तो सबसे पहले हमारा कौन सा पीरियड आया, Silurian. सबसे पीछे की बात हो रही है मिलियन ईयर अगो यानी कि पहले। तो सबसे पहले Silurian आया, फिर Carboniferous and then comes Jurassic. तो दोनों पार्ट हो जाते हैं कंप्लीट। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।